कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखने की सीरीज़ के इस वीडियो में हम प्रॉब्लम नंबर 12 को सॉल्व करेंगे। तो आज के इस वीडियो के लिए जो हमारे पास प्रॉब्लम है वो है कि हमें एक सी प्रोग्राम लिखना है जो यूज़र द्वारा दिए गए टेम्परेचर को CelsiusToFahrenheit और FahrenheitToCelsius कन्वर्ट करे। तो आज की इस वीडियो के लिए जो हमारे पास इनपुट आउटपुट फॉर्मेट होगा वो कुछ इस तरीके से होगा कि हम यूज़र से पहले टेम्परेचर मांगेंगे सेल्सियस में और जब यूज़र हमें सेल्सियस में टेम्परेचर दे देगा तो हम उस टेम्परेचर को कन्वर्ट कर देंगे फ़ारेनहाइट में, और उसी तरीके से फिर बाद में हम यूज़र से टेम्परेचर मांगेंगे फ़ारेनहाइट में और यूज़र द्वारा दिए गए टेम्परेचर को जो कि फ़ारेनहाइट में है हम उसको कन्वर्ट कर देंगे सेल्सियस में। तो बस आज के वीडियो में हमें इतना ही करना है। लेकिन इस प्रोग्राम को लिखने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है कि टेम्परेचर को सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में और फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में कन्वर्ट करने का फॉर्मूला। तो चलिए समझते हैं कि अगर हमें टेम्परेचर सेल्सियस में दिया है तो हम उसको फ़ारेनहाइट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर हमें टेम्परेचर सेल्सियस में दिया है तो उस दिए हुए टेम्परेचर में नाइन बाई फाइव का मल्टीप्लिकेशन प्लस थर्टी टू ऐड करके हम उस टेम्परेचर को फ़ारेनहाइट में बदल सकते हैं। उसी तरीके से अगर टेम्परेचर हमें फ़ारेनहाइट में दिया हो तो हम उस टेम्परेचर से थर्टी टू माइनस करके और फाइव बाई नाइन का मल्टीप्लाई करके उसको सेल्सियस में बदल सकते हैं। तो इन दोनों फॉर्मूले का यूज़ करके हम आज का प्रोग्राम कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने वी एस कोड में और आज का प्रोग्राम लिखना शुरू करते हैं। तो मैंने अपना वी एस कोड ओपन कर लिया है और अपने वी एस कोड में इनपुट आउटपुट फॉर्मेट को यहाँ पे मैंने पेस्ट कर लिया है ताकि हमें पता रहे कि हमें आउटपुट में लाना क्या है, और मैंने बेसिक स्ट्रक्चर पहले से लिख लिया है ताकि हमारा समय थोड़ा बच सके। ठीक है, अब सबसे पहले चलिए हम वेरिएबल बनाते हैं सी और एफ नाम का, जैसे कि हमने फॉर्मूले में देखा था। तो मैंने सी और एफ नाम का वेरिएबल बना लिया और दोनों वेरिएबल को मैं कर दूंगा फ्लोट टाइप का। ठीक है, दोनों वेरिएबल को कर दूंगा मैं फ्लोट टाइप का, क्योंकि सी और एफ दोनों फ्लोटिंग पॉइंट नंबर हो सकते हैं। उसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे ये प्रिंट करना है CelsiusToFahrenheit कन्वर्जन जैसे ही प्रोग्राम रन होगा। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और प्रिंटफ में, प्रिंटफ में मैं इसी चीज़ को पेस्ट कर दूंगा। तो मैंने पेस्ट कर दिया और मैंने स्लैश एन लगा दिया ताकि अगली लाइन हमारी नेक्स्ट लाइन में आए। उसके बाद मुझे क्या करना है, यूज़र से टेम्परेचर मांगना है सेल्सियस में। तो मैं इस लाइन को कॉपी कर लेता हूँ और फिर से प्रिंटफ लिखता हूँ और प्रिंटफ में इस बार मैं पेस्ट करूँगा इस सेकेंड लाइन को, जिसमें हमने यूज़र से टेम्परेचर मांगा है सेल्सियस में। और जैसे ही यूज़र हमें टेम्परेचर सेल्सियस में देगा तो हम क्या करेंगे, उस टेम्परेचर को रिसीव करेंगे। रिसीव करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, स्कैनएफ यूज़ करेंगे। और स्कैनएफ का सिंटेक्स क्या होता है कि सबसे पहले हम लिखेंगे फॉर्मेट स्पेसिफायर। तो फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या हो जाएगा, परसेंटेज एफ, और उसके बाद में किस वेरिएबल में रखना है, तो हमें सी नाम के वेरिएबल में रखना है अपने टेम्परेचर को, जो कि सेल्सियस में दिया हुआ है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, उसके बाद हम फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला क्या था, अभी हमने देखा था कि हम जो यूज़र ने टेम्परेचर दिया है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, नाइन बाई फाइव से, ठीक है। और फिर जो भी आएगा उसको हम ऐड कर देंगे थर्टी टू से, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा फॉर्मूला था और जो आंसर आएगा उसको हम कहाँ स्टोर कर लेंगे, एफ में। तो इससे क्या हो जाएगा कि हमें CelsiusToFahrenheit कन्वर्ट होके हमें एफ में फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर मिल जाएगा। उसके बाद में जो हमें आउटपुट प्रिंट करना है वो कुछ इस फॉर्मेट में करना है। तो मैं ये फॉर्मेट को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट एफ। प्रिंट एफ लिखकर मैं इस लाइन को यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा क्योंकि उसी फॉर्मेट में हमें आउटपुट चाहिए, टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट। और फिर यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, फॉर्मेट स्पेसिफायर, हमें परसेंटेज एफ, ठीक है। और उसके आगे हम लिख सकते हैं कि हमें डेसिमल के बाद दो डिजिट चाहिए, तो मैंने पॉइंट टू बीच में कर दिया। उसके बाद में यहाँ पे मैं लिख दूंगा कि किस वेरिएबल में हमारा टेम्परेचर है, तो एफ नाम के वेरिएबल में हमारा टेम्परेचर है, ठीक है। तो ये हो गया CelsiusToFahrenheit. अब इसी तरीके से हम क्या कर देंगे, FahrenheitToCelsius कन्वर्जन कर लेंगे। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा जल्दी करना चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे ये कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। तो एक काम करता हूँ, मैं इस पूरे को कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि इसी तरीके से हमारा जो दूसरा कन्वर्जन है होगा। तो मैंने इसको पूरा पेस्ट कर लिया, ठीक है। लेकिन अब हमें प्रिंटफ में कौन सी लाइन चाहिए, FahrenheitToCelsius कन्वर्जन चाहिए। तो मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, FahrenheitToCelsius कन्वर्जन। और उसके बाद में हम यूज़र से टेम्परेचर मांगेंगे, इंटर द टेम्परेचर इन, हमें अब फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर चाहिए। तो मैं इस लाइन को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। तो ये मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो यूज़र से हमने बोला कि enter the temperature in Fahrenheit, तो यूज़र ने हमें टेम्परेचर दिया। तो मैं अब इसको वेरिएबल सी में नहीं, वेरिएबल एफ में स्टोर करूँगा क्योंकि फ़ारेनहाइट के लिए हमने एफ वेरिएबल बनाया है। उसके बाद में फॉर्मूला चेंज करूँगा। फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला था, मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से इस फॉर्मूले को। फॉर्मूला था कि एफ में हम 32 माइनस कर रहे थे, एफ में 32 माइनस करने के बाद हम क्या कर दे रहे थे, इसको मल्टीप्लाई कर दे रहे थे किससे, फाइव बाई नाइन से, फाइव बाई नाइन से मल्टीप्लाई कर दे रहे थे। और जो भी आंसर आएगा उसको हम कहाँ रिसीव कर रहे थे, उसको हम सी में असाइन कर रहे थे, सी नाम के वेरिएबल में। तो अब हमें जो लास्ट लाइन मैसेज देना है वो होगा टेम्परेचर इन सेल्सियस। तो यहाँ पे हमें चाहिए टेम्परेचर इन सेल्सियस, ठीक है। और ये ठीक है। और यहाँ पे जो वेरिएबल होगा वो होगा कैपिटल सी, क्योंकि उसमें हमने सेल्सियस वाला टेम्परेचर को स्टोर किया है। तो ये हमारा प्रोग्राम जो है बन के तैयार है। चलिए एक बार इसको रन करके देखते हैं हम। तो रन करने के बाद जो मुझे सबसे पहले मैसेज दिखेगा वो होगा CelsiusToFahrenheit कन्वर्जन। अभी हम क्या कर रहे हैं, सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर रहे हैं। मान लीजिए मैंने एक टेम्परेचर दिया थर्टी सेवन जो कि सेल्सियस में है। तो जैसे ही मैंने एंटर किया तो टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट आ गया 98.60। अभी इसमें स्लैश एन की कमी है तो मैं पहले वो लगा देता हूँ, उसके बाद में इस प्रोग्राम को हम दोबारा रन करते हैं। एक चीज़ जो मिसिंग है यहाँ पे वो है कि जब ये आउटपुट हमने प्रिंट किया तो मुझे यहाँ पे स्लैश एन कर देना चाहिए था। तो उससे क्या होगा कि जो नेक्स्ट जब कन्वर्जन होगा तो वो नेक्स्ट लाइन में होगा। दो बार स्लैश एन कर देता हूँ ताकि थोड़ा गैप दिखे, उसके बाद में बाकी सब ठीक है यहाँ पे। ठीक है, तो मैं प्रोग्राम को फिर से रन करता हूँ। तो उसके बाद जब मैंने इसको रन किया तो सबसे पहले हमें मैसेज दिखा CelsiusToFahrenheit कन्वर्जन, तो enter the temperature in Celsius. तो सेल्सियस में टेम्परेचर इंटर करने के लिए बोला तो हमने कर दिया 37 मान लीजिए। तो मैंने एंटर किया तो टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट कितना आया 98.60। अब अगर 98.98.60 मैं फ़ारेनहाइट में एंटर करूं तो आंसर कितना आना चाहिए 37। तो मैंने एंटर किया तो आंसर मुझे मिल गया 37। इसका मतलब हमारा प्रोग्राम एकदम सही है, हम सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर पा रहे हैं, उसके बाद में फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट कर पा रहे हैं। तो ये आज का बहुत ईजी प्रोग्राम था, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। लेकिन अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और नेक्स्ट वीडियो में जब हम मिलेंगे तो हम प्रॉब्लम नंबर तेरह सॉल्व कर रहे होंगे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।